आज के वीडियो में हम मैग्नेट के साथ एक एक्सपेरिमेंट करने जा रहे हैं। तो जैसा कि आप सभी जानते हैं कि कोई भी मैग्नेट Ferromagnetic materials को अपनी ओर अट्रैक्ट करती है। Ferromagnetic मटेरियल के एग्जाम्पल हैं आयरन, निकल, कोबाल्ट, कुछ एलॉयज और कुछ रेयर अर्थ मेटल्स जैसे नियोडाइमियम या सामेरियम। तो आज के हमारे एक्सपेरिमेंट में हम ये पता करेंगे कि इन मैग्नेटिक फोर्स का टेम्परेचर के साथ क्या कनेक्शन है, क्या टेम्परेचर बढ़ाने पर ये मैग्नेटिक फोर्स बढ़ते हैं या कम होते हैं। चलिए देखते हैं। तो सेटअप आपकी स्क्रीन पर रेडी है। आपको क्लियर दिख रहा है कि दो आयरन नीडल मैग्नेट से अट्रैक्ट हो रही हैं। अब मैं इस लाइटर की हेल्प से इन आयरन नीडल का टेम्परेचर बढ़ाता हूँ और देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ हमने देखा कि टेम्परेचर बढ़ाने पर नीडल्स मैग्नेट के साथ चिपकना बंद हो जाती है या डीमैग्नेटाइज हो जाती है। अब यही एक्सपेरिमेंट हम इस नियोडाइमियम मैग्नेट के साथ कर रहे हैं और टेम्परेचर बढ़ाने पर देखते हैं कि क्या चेंज आता है। नियोडाइमियम एक रेयर अर्थ मेटल है और ये भी Ferromagnetic material ही है। यहाँ पर इस नियोडाइमियम मैग्नेट को मैंने कॉपर वायर की हेल्प से बाँध दिया है और ये भी मैग्नेट के पास अट्रैक्टेड है। अब मैं चेक करता हूँ कि टेम्परेचर बढ़ाने पर क्या चेंज आता है। देखो, टेम्परेचर बढ़ाने पर ये मैग्नेट भी नीडल के कंपैरिजन में जल्दी नीचे आ गई। ये मैग्नेट सब आपस में चिपकी हुई हैं। यहाँ पर मैं टेम्परेचर बढ़ाता हूँ और देखता हूँ कि अलग होती हैं क्या। ये देखिए, ये मैग्नेट गिरना शुरू हो गई हैं। ये सब डीमैग्नेटाइज हो जा रही हैं और धीरे-धीरे गिरना शुरू हो जा रही हैं। जैसे जैसे हम किसी Ferromagnetic material का टेम्परेचर बढ़ाते हैं, वैसे वैसे ही उस मटेरियल की फेरोमैग्नेटिक प्रॉपर्टी कम होने लगती है और कुछ समय बाद एक ऐसा टेम्परेचर आता है जिस टेम्परेचर पर ये फेरोमैग्नेटिक प्रॉपर्टी पूरी तरह से ख़त्म हो जाती है। इसी टेम्परेचर को हम कहते हैं क्यूरीज टेम्परेचर। ये टेम्परेचर हर मटेरियल में अलग-अलग होता है। जैसे आयरन के लिए क्यूरी टेम्परेचर है 770 डिग्री सेल्सियस, नियोडाइमियम के लिए 320 डिग्री सेल्सियस, निकल के लिए 358 डिग्री सेल्सियस। और ये लॉ कहलाता है क्यूरीज लॉ, जो कि डिस्कवर किया था एक famous French physicist Pierre Curie ने, जो कि एक और फेमस साइंटिस्ट मैडम क्यूरी के हस्बैंड थे। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ क्यूरीज लॉ पर रिलेटेड ये प्रैक्टिकल आपको पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आने पर वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।